Hello guys, now I am going to start tense. क्या आप भी सोचते हैं कि Tense इतना कठिन है? Tense बहुत ही इजी है और आज हम आपको इतना सरल तरीके से Tense बताएंगे कि आप कभी नहीं भूल पाओगे। जैसे कि Tense को हम समझ लेते हैं दादाजी, ओके, और दादाजी के तीन बेटे हैं जिनका नाम है प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। ठीक है, दादाजी के कितने बेटे हैं? तीन बेटे हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। तो हमारे Tense कितने तरह के होते हैं? Three types, present, past and future. ठीक है, अब ये दादाजी के तीनों बेटे के भी चार चार बेटे हैं, ओके, जैसे indefinite, continuous, perfect and perfect continuous. और ये चारों बेटे अपने आगे, अपने नेम के आगे अपने पापा का नाम लगाते हैं। तो फर्स्ट क्या हुआ हमारा? प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense. ठीक है, आगे अपने पापा का नाम इन्होंने लगाया और पीछे दादाजी का नाम, तो बन गया फर्स्ट Tense हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense. फिर नेक्स्ट हमारा present continuous tense, present perfect tense and present perfect continuous tense. Okay, तो ये हमारा हो गया फर्स्ट Tense, यानी फर्स्ट Tense के फोर Types होते हैं, present indefinite, present continuous, present perfect and present perfect continuous tense. Okay, अब इसी तरह से हमें अपना नेक्स्ट Tense बनाना है। तो बताइए आप पास्ट Tense कैसे बनाओगे? पास्ट आगे यहाँ पे लगाओगे, ठीक है, अपने अपने फादर का नाम यहाँ लगाना है ना, तो क्या हुआ? Past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense and past perfect continuous tense. Okay, तो ये भी हमारे फोर Tense कंप्लीट हो गए, यानी कितने हो गए? फोर टू जा एट। चले अब इसी तरह से हमारा थर्ड Tense है फ्यूचर। फ्यूचर को कैसे बनाओगे आप? Future indefinite tense, future continuous tense and future perfect tense and future perfect continuous tense. तो हमारे कुल कितने Tense हुए? हमारे Tense हुए कुल ट्वेल्व। ओके, ये हमने अभी आपके ट्वेल्व Tense बताए हैं, है ना, बहुत इजी। अब इसको आप बिल्कुल मत भूलिएगा। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि हमारे ये Tense हैं क्या, क्या होता है इनमें, Tense से हम सीखते क्या हैं, Tense को हम कहते क्या हैं। तो Tense को हम हिंदी में कहते हैं काल, और भी इजी तरह से अगर समझेंगे तो इसको कहते हैं समय। मीन्स हम किस समय पर काम करते हैं हमें Tense से पता चलता है कि हमने अपना काम कौन से समय पे किया है। ठीक है, अब हम देखते हैं प्रेजेंट। प्रेजेंट मीन्स क्या होता है? वर्तमान, जो अभी हमारा चल रहा है, अभी हम जो कर रहे हैं। ठीक है, तो प्रेजेंट को हम क्या कहते हैं? वर्तमान काल। ठीक है, वर्तमान काल। पास्ट को क्या कहते हैं? पास्ट जो निकल गया है, पीछे निकल गया, यानी इसको भूतकाल। ठीक है, ये हमारा वर्तमान क्या काल हो गया, ये हमारा भूतकाल हो गया। और थर्ड फ्यूचर, फ्यूचर जो आने वाला है यानी भविष्य काल। ठीक है, तो इससे हमें टाइम का पता चल रहा है ना, यानी हमने जो आज किया वर्तमान काल, जो हम कर चुके हैं पास्ट भूतकाल, और जो हम करेंगे आगे वो हुआ हमारा भविष्य काल। ठीक है ना, ऐसे कहते हैं ना भविष्य में क्या होगा किसने जाना। चलिए, तो अब जैसे कि हमारा फर्स्ट Tense है प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense. ठीक है, क्या है ये फर्स्ट Tense? आपने क्या बनाया था? Present indefinite tense. तो हम इसको कैसे समझेंगे कि ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense है? तो जिन सेंटेंसों के लास्ट में ता है, ती है, ते है, ठीक है, जिन सेंटेंस के लास्ट में ता है, ती है, ते है आता है, वो सेंटेंस हमारे किस Tense के कहलाते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense के। यानी जैसे कि इसका एक एग्जाम्पल बताइए, मोहन जाता है। ठीक है, ता आया इसमें, क्या लिखा आपने? मोहन जाता है। ठीक है, तो हमने इसको जनरली बना दिया मोहन गोज, मोहन गोज। ठीक है, अब मोहन कहाँ जाता है? अगर हमने इसमें लिख दिया मोहन स्कूल जाता है, ठीक है, तो हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा? Mohan goes to school. Mohan goes to कहाँ जा रहा है?
school, ठीक है, फुल स्टॉप जरूर लगाएंगे। तो इसी तरह से अब हमने ये सेंटेंस तो आपको बनाना बता दिया, ठीक है, लेकिन ये सेंटेंस के लिए भी एक फार्मूला होता है। वो फार्मूला क्या है? वो फार्मूला है हमारा, ये देखिए, वो फार्मूला है हमारा subject plus verb plus object, ठीक है। तो Subject, अब हम इसमें देखते हैं, इस सेंटेंस में देखते हैं कि इसमें Subject क्या है। तो Subject है हमारा मोहन, ठीक है, और Verb क्या है? Verb है जाता है, ठीक है, और Object क्या है? स्कूल, ये जो हमने लास्ट में लिखा, मोहन स्कूल जाता है, ठीक है। तो हमारा सेंटेंस बन गया मोहन गोज टू स्कूल। इस फॉर्मूले में हमने रखा, क्या रखा? पहले रखा हमने Subject, ये मोहन रखा, ठीक है, फिर Verb, Verb पहले आती है, ठीक है, मोहन गोज टू स्कूल, और ये हमारा स्कूल हो गया, ये गोज टू Verb हो गया। लेकिन इसको पढ़ने से पहले हमें Verb सीखनी पड़ेगी। Verb, ये जो हमने अभी यहाँ पे लिखा है Verb, ठीक है, तो Verb की, Verb के हमारे थ्री फॉर्म होते हैं, ओके, और Verb को हमें रटना ही पड़ता है। V one verb, V two and V three. Verb के थ्री फॉर्म होते हैं, ओके। आप किसी भी बुक में, डिक्शनरी में या कहीं पर भी देखिएगा तो आपको Verb के थ्री फॉर्म मिल जाएंगे, ओके। जैसे हम एक दो एग्जाम्पल आपको बताते हैं, जैसे गो, तो गो, गो का सेकेंड फॉर्म क्या है? वेंट एंड गोन, ठीक है, गो वेंट गोन, ये गो का सेकेंड फॉर्म है वेंट और गोन, ठीक है। अब इसी तरह से और भी फॉर्म होते हैं, do did done, ठीक है, do did and done, ये फॉर्म आप लोग लर्न कर लीजिएगा डिक्शनरी से, ओके। डिक्शनरी में सारे Verb के फॉर्म मिल जाएंगे। Verb मीन्स होता है जो काम हम करते हैं। Verb मीन्स, Verb को हम कहते हैं क्रिया, काम करना, ओके। ये क्या है? काम करना दर्शाता है, जैसे जाना, do means करना, ठीक है।
तो इसका मीनिंग क्या है? हिंदी में जो हम पढ़ते हैं ना Verb, क्रिया, क्रिया किसे कहते हैं? जिससे किसी काम के करने करने का बोध होता है उसको हम क्रिया कहते हैं। हिंदी में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। और इंग्लिश में हम कहते हैं Verb. तो Verb के फॉर्म समझ में आ गए आपको, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं फिर ये जो रूल था ना, ये ये सभी टेंसेस में जनरल रूल है, ये Subject पहले आता फिर Verb फिर Object. लेकिन ये रूल, ये जो फॉर्मूला है, ये हर Tense में हमारा चेंज हो जाता है। वो कैसे? देखिए, अच्छा, अब हमने Verb पढ़ लिया, ओके। Verb के थ्री फॉर्म होते हैं। अब हमारा Subject हो गया। Subject क्या है? Subject जैसे हमने यहाँ पे लिखा स्कूल, वो स्कूल जा रहा है, ठीक है, वो मार्केट जा रहा है, तो मार्केट क्या है? मार्केट भी इसमें Object है। अब हम देख लेते हैं Subject क्या होता है। Subject नहीं पढ़ाना अभी आपने, Subject क्या होता है? Subject होता है कर्ता, मीन्स जो उस काम को करता है उसको हम कहते हैं Subject, ठीक है। तो ये देखिए, Subject जो काम को करने वाला होता है उसको Subject कहते हैं। जैसे यहाँ पे क्या था Subject? मोहन। मोहन जाता है ना स्कूल, तो मोहन ने काम किया ना, तो मोहन क्या है हमारा Subject है। अब Subject हमारे डिफरेंट टाइप के होते हैं, वो कैसे? ये देखिए, इसको हम थ्री पर्सन्स में काउंट करते हैं। जैसे फर्स्ट पर्सन, ये हमारा फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन में आई और वी आता है, ठीक है। I means मैं और we means हम, जनरली आप लोग तो सब जानते होंगे। सेकेंड पर्सन होता है you, you means तुम, ठीक है। फिर थर्ड पर्सन हमारा हो गया, ये क्या है? पर्सन है, Subject है। इनको हम थ्री पर्सन्स में डिवाइड करते हैं, ओके। अब हमारा थर्ड पर्सन है ही, सी, इट और नेम, और दे भी आता है इसमें। इनमें से ये ही, सी, it, name क्या है? सिंगुलर है, ठीक है। सिंगुलर प्लूरल पढ़ा है आपने, सिंगुलर, और दे क्या है इनमें? प्लूरल है, okay. He, she, he means, he means ये बॉय के लिए यूज होता है, वह सी गर्ल के लिए यूज होता है, वह it, it non living thing के लिए यूज होता है, ओके। और नेम, नेम भी हमारा सिंगल पर्सन, अगर हम एक पर्सन का नेम ले रहे हैं, जैसे यहाँ पे हमने लिखा था मोहन, तो ये सिंगल पर्सन में आएगा। लेकिन हम यहाँ पर अगर ले रहे हैं राम एंड श्याम, ठीक है, राम एंड श्याम, तो क्या आएगा इसमें, आप बताइए। अब हमारी वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी? इसमें हमने सिंगुलर लिया था, ये हमारा प्लूरल सेंटेंस है। तो ये हमारा जो रूल था subject plus verb plus object, ये सिंगुलर एंड प्लूरल में चेंज हो जाएगा। ओके, जैसे कि सिंगुलर पर्सन में हम लगाएंगे Subject, Subject को हमने यहाँ एस से प्रोनाउंस किया है, ये हमारा क्या है, इसको हम Subject लिख सकते हैं, इसको Verb वी से और इसको ओ ओ से। ठीक है, तो यहाँ पर हमने Subject लिया है। ठीक है, Subject प्लस Verb का फर्स्ट फॉर्म। अभी हमने Verb आपको बताई थी, Verb के थ्री फॉर्म होते हैं। ठीक है, और Verb का एक, अ, फोर्थ फॉर्म भी होता है जिसमें हम आईएनजी लगाते हैं। ओके, जैसे हमने बताया था do did done, तो उस, उसका आगे जो लास्ट में जो फॉर्म होती है उसमें आगे आईएनजी लगा देंगे तो वो हमारी फोर्थ फॉर्म हो जाएगी। इसी तरह से तो फर्स्ट हम रूल देख लेते हैं अपना, Subject प्लस Verb की फर्स्ट फॉर्म और Verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ई एस लगाते हैं प्लस Object. ये किसमें आता है? सिंगुलर में। जब हमारा Subject सिंगुलर होता है, और Subject आपने यहाँ पढ़ लिया है, सिंगुलर और प्लूरल Subject कौन-कौन से हैं। देखिए ये हमारे सिंगुलर हैं, he she it name. Okay, और आई we you they. आई वैसे तो सिंगुलर है लेकिन ये एक एक्सेप्शन है, इसके साथ भी प्लूरल का रूल ही लगता है। ओके, आई के साथ प्लूरल का रूल लगेगा। तो ये आई we you ये हमारे क्या है, ये भी हमारे प्लूरल है। ओके, और दे भी प्लूरल है, और ही सी it name ये हमारे सिंगुलर Subject हैं। ओके, तो अब यहाँ पे रूल देखिए, सिंगुलर के साथ हमारा रूल Subject प्लस Verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस एस और ई एस। Verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ हम एस और ई एस लगाएंगे प्लस Object. ठीक है, और जब हमारा Subject प्लूरल होगा तो हम यहाँ पे ओनली Verb की फर्स्ट फॉर्म ही लगाएंगे। ठीक है, और एस और ई एस नहीं लगाएंगे। ठीक है ना। चलिए अब हम कुछ सेंटेंस बना के देख लेते हैं इन दोनों सिंगुलर और प्लूरल से। तो जैसे हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, हम ये सभी जो हमारे Subject हैं इन्हीं Subject से हम सेंटेंस बनाते हैं। ओके, आज हम आपको एक एक सेंटेंस बनाना बताएंगे, आप घर पे फाइव फाइव सेंटेंस बनाइएगा। जैसे फर्स्ट सेंटेंस है हमारा आई, आई मीन्स मैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, I teach English, मैं इंग्लिश पढ़ाती हूँ। इसको आप कैसे बनाओगे? चलिए तो ये मैं इरेज कर दूँ, आपने, आपको पता चल गया प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense में ता है, ती है, ते है आता है। ओके, चलिए अब मैं सेंटेंस बनाती हूँ फर्स्ट।
मैं इंग्लिश पढ़ाती हूँ तो क्या आएगा? मैं, आप भी साथ में बनाइएगा। मैं इंग्लिश पढ़ाती हूँ। इसमें लास्ट में देखिए ती हूँ आया है, जो कि आपके रूल के अकॉर्डिंग था प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense का, ठीक है। चलिए, और मैं, मैं के लिए क्या आएगा? I means होता है मैं, आई। पढ़ाने के लिए क्या बोलेंगे? पढ़ने पढ़ाने के लिए क्या बोलते हैं? टीच। ओके, तो आएगा I teach. क्या पढ़ाती हूँ? इंग्लिश। तो यहाँ पे क्या आएगा? English. I teach English. Okay, और फुल स्टॉप आप जरूर लगाएंगे, बिना फुल स्टॉप के हमारा सेंटेंस कंप्लीट नहीं होता है। अब हमारा सेकंड सेंटेंस है, हम वी से ले लेते हैं। We means हम, तो हम पिकनिक जाते हैं, ठीक है। तो बनाइए इसको, हम पिकनिक जाते हैं, हम पिकनिक जाते हैं। जिसने पहले बना लिया हो वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। चलिए, तो बनाइए इसको। हम, हम किस का मीनिंग होता है? हम, वी। वी हमने लिया Subject पहले, फिर जाने के लिए क्या, क्या आएगा? जाने के लिए गो, बी गो। और जब कहीं जाना होता है तो उसके लिए हम टू लगाते हैं, we go to picnic. Okay, चलिए अब हम बनाते हैं यू। आप क्या करते हैं? सपोज आप इंग्लिश पढ़ते हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं आप इंग्लिश पढ़ते हैं। बनाइए इसको जल्दी से। आपका मीनिंग you, पढ़ने के लिए किसका मीनिंग होता है पढ़ना? स्टडी, ठीक है, I study English. क्या पढ़ रहे हो आप? इंग्लिश पढ़ रहे हो। और इंग्लिश एक Subject है, इसलिए इसको हम कैपिटल लेटर में लिख रहे हैं। ओके, आप भी इसको कैपिटल लेटर में राइट करिएगा। आप इंग्लिश पढ़ते हैं। ओके, अब हमारा फोर्थ सेंटेंस क्या आया? अब ही, ठीक है, तो ही सी एट नेम क्या है? सिंगुलर है, तो ही से एक सेंटेंस बनाते हैं।
वह खाना खाता है। चलिए इसको भी आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखिए, क्या आएगा इसका। वह खाना खाता है। वह मीनिंग ही, ही मीन्स वह होता है ना, ठीक है। फिर खाता है का मीनिंग क्या होता है? ईट। ईट। हम अब हमने यहाँ पे लिख दिया ईट, ठीक है। तो ये क्या सही है सेंटेंस? ईट आएगा इसमें, बताइए। अब हमारा सिंगुलर सेंटेंस का रूल यहाँ पे आप देखोगे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म तो हमने राइट कर दिया ईट, ठीक है। अब उसके साथ एस आएगा कि ई एस आएगा? इसके जैसे ये हमारा वर्ब के ऊपर डिपेंड करता है कि इसके आगे एस आता है कि ई एस। जैसे इसमें ईट लिखा है तो ईट के आगे एस लग जाएगा तो हो जाएगा eats. He eats, okay, food. He eats food. चलिए अब नेक्स्ट सेंटेंस करते हैं। सी, सी किसके लिए यूज होता है? ये सेंटेंस आपने राइट कर लिए। चलिए इसको इरेज कर देती हूँ, ये सारे टेंसेस आप राइट कर लीजिएगा, ओके। और नेक्स्ट सेंटेंस बनाइए। सी, सी से कौन सा Tense, सेंटेंस बनेगा? ये गर्ल के लिए यूज होता है। सी मीन्स वह, वह चाय बनाती है। क्या आएगा इसका? वह चाय बनाती है। तो सबसे पहले तो हम Subject लिखेंगे। Subject क्या है? सी, और बनाना मेक, सी मेक। आप बताइए इसमें ये सिंगुलर सेंटेंस है कि प्लूरल? सिंगुलर है ना, तो इसमें क्या लगाओगे आप? एस की E S. She makes tea, tea means होता है चाय, ठीक है। Now next subject it, okay. तो अभी हमने जैसे कि बताया कि इट का यूज हम नॉन लिविंग थिंग्स के लिए करते हैं। तो नॉन लिविंग थिंग्स कौन-कौन सी होती हैं? जैसे हमारा mobile, mobile is non living thing, and pen, pencil, fan, cooler, ये सब हमारी नॉन लिविंग थिंग्स हैं, ओके। तो हम अब मोबाइल को लेकर एक सेंटेंस बनाते हैं, ओके। जैसे हमने बनाया मोबाइल वाइब्रेट्स, तो क्या होगा? मोबाइल वाइब्रेट्स। क्या करता है मोबाइल? वाइब्रेट करता है। ओके, मोबाइल वाइब्रेट्स कैसे लिखोगे इसको? मोबाइल वाइब्रेट करता है, सिंपल सेंटेंस बनेगा इसका, मोबाइल वाइब्रेट्स। इसमें भी वाइब्रेट के आगे एस लग जाएगा क्योंकि यहाँ पर हम एक ही मोबाइल का यूज कर रहे हैं, ठीक है। मोबाइल वाइब्रेट्स, इसमें Object नहीं आएगा, ठीक है। इसी तरह से हम एक और बनाते हैं, जैसे बारिश, बारिश होती है ना आजकल, तो क्या बनाएंगे? इट्स बारिश होती है, ठीक है। इसको कैसे बनाओगे आप? बारिश होती है, जल्दी से बना के और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, बारिश होती है। इसका जनरली बनेगा it's raining, ठीक है, it's raining, बारिश होती है। It no it rains. Okay, ये कौन सा सेंटेंस है हमारा? प्रेजेंट चल रहा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट चल रहा है, इसलिए इसमें रेनिंग नहीं आएगा। रेनिंग आता है हमारा कंटिन्यूअस Tense में। ओके, तो आएगा it rains, बारिश होती है। ओके, चलो अब हमारा कौन सा सेंटेंस बचा? प्लूरल, दे। चलिए तो अब दे, दे मीन्स क्या होता है? वे, दे मीन्स होता है वे। चलिए तो एक सेंटेंस बनाइए, वे, वे वॉक करते हैं, वे घूमने जाते हैं, ठीक है, इसको बनाइए, वे घूमने जाते हैं। इसमें आप लोगों को ये ज़रूर देखना है कि लास्ट में सेंटेंस में ता है, ते है, ती है आता है कि नहीं, ठीक है। तो वे घूमने जाते हैं का क्या बनेगा? दे मीन्स क्या होता? वे। दे जाने के लिए क्या आएगा? गो, ठीक है। और इसमें ये चूंकि प्लूरल है इसलिए इसमें एस और एस नहीं आएगा, प्लूरल का रूल लगेगा फर्स्ट फॉर्म Verb का। तो Verb का फर्स्ट फॉर्म क्या हुआ? Go. They go to walk, घूमने के लिए हम क्या यूज करते हैं? वॉक, ठीक है, दे गो टू वॉक।
तो आज आपने कौन सा सेंटेंस पढ़ा? आपने जो प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense होता है उसको हम सिंपल सेंटेंस भी कहते हैं। ओके, प्रेजेंट आपने जो प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense पढ़ा इसको हम सिंपल Tense भी कहते हैं इसको। ओके, तो आज आपने सिंपल Tense या प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense का ओनली अफर्मेटिव सेंटेंस पढ़ा है, ठीक है, सिंपल सेंटेंस। अभी इसके आगे आप पढ़ेंगे, नेक्स्ट Tense पढ़ेंगे नेगेटिव। जैसे हमने आपसे बोला कि मैं इंग्लिश पढ़ाती हूँ, ठीक है, अब इसका नेगेटिव भी तो हो सकता है, मैं बोल सकती हूँ मैं इंग्लिश नहीं पढ़ाती हूँ, ठीक है, तो वो नेगेटिव सेंटेंस में आएगा। जैसे हम पिकनिक जाते हैं, हम पिकनिक नहीं जाते हैं, तो इसको कौन सा सेंटेंस बोलेंगे? नेगेटिव सेंटेंस बोलेंगे, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं नेगेटिव सेंटेंस। ओके, तो आज जो भी आपने पढ़ा इसको नोटबुक में राइट कर लीजिएगा। और सिंपल सेंटेंस जो आज हमने बताया है आपको सिंगुलर एंड प्लूरल, ये हमारा सिंगुलर है, ओके, और ये प्लूरल, ये दोनों जो रूल्स हैं इनको नोटबुक में राइट कर लीजिएगा। ये आपका सिंगुलर का रूल है, ये प्लूरल का रूल है, ओके। और ये सिंगुलर एंड प्लूरल से दोनों फाइव फाइव सेंटेंस आप बना के लाओगे एवरी Subject से। ये जितने भी सब्जेक्ट्स आज हमने आपको पढ़ाए हैं इनसे कितने सेंटेंस आपको बनाना है? Singular five subject and plural भी फाइव Subject. ओके, ये आपका होमवर्क है। सिंगुलर एंड फाइव, uh, plural से to make five five sentence, make five five sentence. Okay, today's homework to make five five sentence of singular and plural. चलिए तो फिर नेक्स्ट मिलते हैं। That's all student, thank you.